What's up guys, welcome to JKSSB online tutorial. मैं हूं Satish और आज की इस स्पेशल वीडियो में मैं अपने पिछले सात साल का एक्सपीरियंस आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूं, क्योंकि इस वीडियो में मैं डिस्कस करने वाला हूं the secret of selection. Alright, so ये पर्टिकुलर वीडियो मैं क्रिएट कर रहा हूं फीमेल सुपरवाइजर कैंडिडेट्स के लिए, जिन बच्चों ने फीमेल सुपरवाइजर एग्जाम के लिए तैयारी करना शुरुआत करी है उन सभी कैंडिडेट्स के लिए मैं ये स्पेशल वीडियो बना रहा हूं। और इस वीडियो में अपने पिछले सात साल के एक्सपीरियंस आप लोगों के साथ शेयर करूंगा कि ऐसी कौन-कौन सी गलतियां एक बच्चा करता है जिसकी वजह से उसका सिलेक्शन नहीं होता, और ऐसी कौन-कौन सी चीजें एक बच्चा करता है जिससे वो सक्सेसफुल हो जाता है। वो सारी चीजें इस वीडियो में मैं डिस्कस करने वाला हूं। अगर आप लोग सीरियस है एग्जाम क्रैक करने के लिए तो इस वीडियो का मुझे उम्मीद है कि आप एंड तक देखोगे। बाकी आपकी लाइफ है, आपकी चॉइस, आपको जो करना आप कर सकते हैं। क्लियर है? अच्छा, ये स्पेशल मैं फीमेल सुपरवाइजर के लिए क्यों बना रहा हूँ, क्योंकि इस फीमेल सुपरवाइजर के लिए मैक्सिमम जो फीमेल्स हैं वो मुझे ऐसा लग रहा पर्सनली, जैसे मोस्ट ऑफली मोस्टली जो इंटरेक्शन मेरा हुआ है, ऐसे कैंडिडेट हैं जो जिनका बहुत पहले ग्रेजुएशन हुआ और इन्होंने मोस्टली जो ऐसी फीमेल्स हैं जिन्होंने कभी हो सकता है एग्जाम दिया भी ना हो, तो इसीलिए ये स्पेशल वीडियो मैं बना रहा हूँ। और इस वीडियो में मैं आपके साथ वो सारी चीजें एक्सप्लेन करने वाला हूँ जिसकी वजह से और जिसको अगर आप फॉलो करोगे तो आपका सिलेक्शन जो है वो डेफिनेटली होगा। ठीक है, मैं इसी गारंटी देता हूँ, क्योंकि पिछले सात साल से हम लोग पढ़ा रहे हैं, बहुत सारे बच्चों की सिलेक्शन करवाई और उन्हीं में से बहुत सारे बच्चे फेल भी हुए। अब जिनका सिलेक्शन हुआ उन्होंने ऐसा क्या करा जिसकी वजह से सिलेक्शन हो गया, और जो फेल हुए उन्होंने क्या गलतियां करी, वो सारी चीजें आज इस वीडियो में मैं डिस्कस करने वाला हूं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। वेल, स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताऊं, देखो स्टार्ट मैं आपको करूंगा एक एग्जाम्पल के साथ। एग्जाम्पल के साथ क्यों? क्योंकि मजा आता है। देखिए फॉर एग्जाम्पल ये एक ट्रैक है, ठीक है, ये एग्जाम्पल मैं ऑलरेडी आपको अपने सोसाइटी वाले टॉपिक में दे चुका हूँ। अब मैं ये जो आ, मतलब ये जो एग्जाम्पल मैं आपको देता हूँ ये बहुत सूटेबल है आप सभी कैंडिडेट्स के लिए, अगर आप इसे ध्यान से सुनोगे तो। होता क्या है, सपोज करो ये एक ट्रैक है और किसी कोच ने बोला एक स्टूडेंट को कि भैया ये है आप लोगों का, यहां से आपको स्टार्ट करना है, ओके, और यहां पे आपको फिनिश करना, मतलब स्टार्ट और फिनिश यही है, ओके। तो एक कैंडिडेट मोस्टली जो फ्रेशर्स होते हैं ना, फ्रेशर्स फ्रेशर्स क्या करेगा, फ्रेशर क्या करेगा, क्योंकि अंदर बहुत पावर है, बहुत साहस है, तो फ्रेशर यहां से ही खींचेगा इसको, और जब खींचेगा ना, खींचते खींचते जैसे यहां पहुंचेगा ना, सब खत्म हो जाएगा, एनर्जी खत्म, सब खत्म। भाई अगर मुझ पे यकीन नहीं आ रहा ना, I am national gold medalist man, मैं फेंसिंग का नेशनल गोल्ड मेडलिस्ट हूँ, मैंने कम से कम सात से आठ नेशनल्स खेली हैं, ठीक है। That's why I know everything about physically and all, मतलब फिजिकल स्पोर्ट्स एंड ऑल। तो अगर आप फ्रेशर को बोलोगे ना भाई ये कवर करना है पूरा, तो वो यहाँ से ही खींचेगा और जब यहाँ पहुंचेगा ना तो खत्म हो जाएगा। और वहीं पे अगर आप किसी एक्सपीरियंस इंसान से पूछोगे ना तो वो यहाँ से लेकर यहाँ तक सिर्फ वार्म अप करेगा, यहाँ से लेकर यहाँ तक सिर्फ वार्म अप करेगा वो, क्योंकि उसको पता है अगर उसने इस जगह को वार्म अप कर दिया तो मेन कहानी यहाँ शुरू होती है, यहाँ से मारता है वो स्प्रिंट, ठीक है। लेकिन एक जो फ्रेशर होता है वो क्या करता है, वो यहीं से स्प्रिंट मारता है और जब उसको मतलब जिस पोर्शन पे उसको खत्म करना होता है यहाँ उसकी बस हो गई होती है। तो जिंदगी का खेल भी यही है, कंपिटिटिव हो या कोई बिजनेस हो, कोई भी चीज हो, यही सेम रूल फॉलो होता है। सुनिए अब कैसे, देखो जैसे अभी फीमेल सुपरवाइजर एग्जाम के लिए बच्चों ने पढ़ना शुरू करा, ठीक है, स्टार्टिंग है बहुत ज्यादा लोगों के अंदर कि मुझे पेपर पास करना, मुझे ये करना, मुझे वो करना, लेकिन 90% कैंडिडेट ऐसे हैं जिन्होंने मतलब बहुत टाइम टेबल लिखे होंगे, ये क्या होगा वो क्या होगा, दिन के 6 घंटे पढ़ेंगे, 8 घंटे पढ़ेंगे, नोट्स बनाएंगे, लेकिन बिलीव मी 2 से 3 वीक भी बड़े मुश्किल से वो फॉलो करेंगे उस पैटर्न को, 2 से 3 वीक भी बड़े मुश्किल से फॉलो करेंगे। देखो ठीक है, पहली चीज तो कैंडिडेट ये करेगा, ओके, मतलब उसको लगेगा कि जो चीज मुझे 3 महीने में खत्म करनी है ना भाई, मैं एक ही महीने में खत्म करूंगा। सबसे पहली गलती बच्चा यही करता है। दूसरी गलती जो कैंडिडेट करता है वो ये कि उसको लगता है कंटेंट, मतलब जो नोट्स वो बनाता है, वो जो भी लिखता है, जहां से भी नोट्स बनाता है, उसको लगता है ये कम है, बहुत कुछ आना अभी इसमें, ठीक है। और उसका मेन वो क्या करता है, हर जगह से चीजों को ऐड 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 करता जाता है, और जिसकी वजह से उसको पता भी नहीं चलता कि कब उसके पास एक सब्जेक्ट की ही कम से कम 10 से 12 नोटबुक बन गई, ठीक है। ये सारी मैं उन फ्रेशर्स की गलतियां बता रहा हूं जो फ्रेशर जनरली करते हैं। स्टार्टिंग में बहुत बड़े-बड़े प्लान्स बना देंगे, ये करेंगे भाई वो करेंगे, एक तो ये, और खींच के एक, एक, एक या 2 वीक भी प्रॉपर उसको नहीं कर पाएंगे। और दूसरी जो सबसे बड़ी गलती कैंडिडेट करता है, एक फ्रेशर करता है, वो है कि अपने इतने डीप नोट्स बना लेता है कि पता ही नहीं लगता वो क्लर्क की तैयारी कर रहा है या यूपीएससी की तैयारी कर रहा है, ठीक है। और मोस्ट इंपॉर्टेंट, स्टार्ट बड़ी जोर शोर से करते हैं और जैसे ही एक वीक खत्म होता है भाई बीच में जाके गुल हो जाते हैं यही लोग फ्रेशर्स वाले। अब इनको जाग तब आती है जब इनके एडमिट कार्ड आते हैं। क्या आते हैं? एडमिट कार्ड जब इनके आते हैं फिर इनको याद आता है यार हमने ही फॉर्म फिल करा था, और फिर अगेन यहां से ये दबा के कि अब जो सिलेबस मेरा छूट गया है अगले एक हफ्ते में मुझे पूरा कंप्लीट करना है, और दुनिया भर का डाटा लिख लिख के लिख लिख के तबाह कर देते हैं। क्लियर है? तो मतलब जर्नी यहां से शुरू होती है लोगों की, यहां से शुरू होती है और यहां पे जाके ये खत्म हो जाते हैं।
ये वो गलतियां हैं जो एक फ्रेशर करता है। समझ आ रही है आपको मैं क्या बोल रहा हूँ? ठीक है। अब एक जो बच्चा सिलेक्शन वाला होता है, जिसको सिलेक्शन लेनी है, जिसको पता सिलेक्शन कैसे लेते हैं, वो क्या करता है, वो सबसे पहले अपना डेली के छोटे छोटे टास्क बनाता है कि हाँ डेली में दो घंटे, दो से चार घंटे जो है मैं पढ़ूंगा, ठीक है, सिर्फ दो से चार घंटे, और डेली पढ़ूंगा। ऐसा नहीं कि मैं दिन के आठ, छः, आठ घंटे पढ़ूंगा लेकिन दो, दो दिन चार दिन ही पढ़ूंगा वीक में, ऐसा नहीं होता इनमें। ये कहते हैं हम दो से चार घंटे ही पढ़ेंगे लेकिन डेली पढ़ेंगे। अब डेली पढ़ने से क्या होता है, इंसान की एफिशिएंसी बढ़ना शुरू हो जाती है। एफिशिएंसी किसको बोलते हैं? काम करने की क्षमता। मतलब कि फॉर एग्जांपल जैसे कुछ लोग ऐसे होते हैं कि वो अगर छह घंटे बैठ के भी एक टॉपिक को पढ़ेंगे ना तो हो सकता है उनको समझना है। तो जो बच्चा डेली पढ़ने वाला है ना, उसकी एफिशिएंसी इतनी खतरनाक होती है कि हो सकता है वो पांच घंटे में जिस चीज को वो मतलब एक बच्चे ने पांच घंटे लगाए, हो सकता है वो आधे घंटे में समझ आए। इसे एफिशिएंसी कहते हैं। और एफिशिएंसी पावर हमेशा तब बढ़ती है जब आप डेली काम करते हो, कंसिस्टेंट होके काम करते हो, ठीक है। दूसरा जो इनका जो बेस्ट चीज होती है, ये लोग बनाते हैं खुद के हैंड रिटन नोट्स। अब क्यों, क्यों, क्यों? क्योंकि इनको पता होता है कि यार हैंड रिटन नोट्स है ना, रिवीजन में बहुत काम आएंगे लास्ट में, ठीक है। अब इनका जो नोट्स बनाने का तरीका होता है ना, इनको एक चीज का पता होता है कि हमने जितने मर्जी अच्छे नोट बना लिए भाई, नोट्स बनाने को कोई फायदा नहीं अगर हम लास्ट में उसको अच्छे से रिवाइज ना कर पाए। तो रिवाइज करने के लिए हमें उतना ही कंटेंट बनाना है जितना हम एक दिन में रिवाइज कर सके, मतलब एग्जाम से एक दिन पहले रिवाइज कर सके। तो इसलिए इनका जो मेन जो चीज़ टारगेट होता है वो होता है कि किसी भी टॉपिक का बेसिक प्लस मॉडरेट के ये नोट्स बना लेते, और इसी चीज की वजह से इनका पूरा कंप्लीट सिलेबस के ये नोट्स बना लेते हैं। और जो इन्होंने कंप्लीट सिलेबस जो इन्होंने कवर बनाया होता है, नोट्स बनाए होते हैं खुद के हैंड रिटन नोट्स, उन्हीं हैंड रिटन नोट्स को बार बार ये लोग क्या करते हैं, ये लोग करते हैं रिवाइज, ठीक है। और फिर फाइनली होता है इनका सिलेक्शन, क्योंकि सिलेक्शन जो है अगर हम इसको रिवर्स करें तो सिलेक्शन जो है वो आपके नंबर ऑफ रिवीजन पे टिका है, और नंबर ऑफ रिवीजन आप अच्छे से तभी कर सकते हो जब आपने अच्छे से नोट्स बनाए हैं, हैंड रिटन नोट्स बनाए हैं। और अच्छे से नोट्स, एक प्रॉपर पूरे सिलेबस के नोट्स आप तभी बना सकते हो जब आपने उसको बहुत कंसाइज वे में बनाया है। मतलब पीएचडी करने वाले नोट्स नहीं, एग्जाम क्रैक करने वाले नोट्स। और एग्जाम क्रैक करने वाले नोट्स कौन से होते हैं? जिसमें आप लोग टॉपिक का बेसिक और सिर्फ मॉडरेट लिखते हो। हमें हाई लेवल को टच ही नहीं करना भाई, हमें नहीं करना। हमें सौ में से, हमें सौ में से सौ नंबर लाने ही नहीं है, हमें सौ में से नब्बे नंबर आ जाए, हमारी सिलेक्शन हो जाए, बहुत है। ये लोग उस बेसिस पे काम करते हैं। बट ये जो फ्रेशर्स होते हैं ना, फ्रेशर्स, इनको लगता है यार सौ नंबर, ओहो सौ में से एक सौ दस होंगे तो मैं एक सौ दस लाऊँगा। भाई ये इनकी मेंटेलिटी होती है, ठीक है। तो मैं आप लोगों को जो सीक्रेट बताना चाहता था, सीक्रेट ऑफ सिलेक्शन, वो सीक्रेट ऑफ सिलेक्शन यही है जो सिलेक्शन वाले बच्चे फॉलो करते हैं। समझ आई? आपका जो सिलेक्शन है वो आपके नंबर ऑफ रिवीजन पे टिका है, और नंबर ऑफ रिवीजन आप तभी कर सकते हो जब आपने नोट्स ऐसे बनाए हैं जो आपके पूरे सिलेबस को कवर करते हैं, प्लस बेसिक मॉडरेट हैं, सो that आप इजीली उसको कवर कर सके, और अपने हैंड रिटन नोट्स बनाए हैं सो that आप उसको देखते हैं आपको समझ आ जाए इसमें मैंने क्या लिखा है। क्लियर है? तो यही है वो सीक्रेट। तो जितने भी अब बच्चे फीमेल सुपरवाइजर एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो आप लोगों को अब करना क्या है, सबसे पहले आप ये कोशिश करोगे कि आप किसी एक ऐसे इंसान को पकड़ोगे जो अपनी फील्ड में माहिर है। पहली चीज, सबसे पहले आप क्या करोगे, उस कैंडिडेट को, उस पर्सन को पकड़ोगे जो अपनी फील्ड का, या जो आप लोगों की जिसको समझ आ रही है। यूट्यूब पे बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे हैं, बहुत सारे टीचर ऐसे हैं जो कॉपी पेस्टेड मटेरियल पढ़ाते हैं, मैं पहले बता रहा हूँ। लेकिन जो फ्रेशर कैंडिडेट होता है ना, फ्रेशर, इसको कभी भी कंटेंट की समझ नहीं आती। फ्रेशर को जहाँ पे सारा मटेरियल मिल गया फ्री ऑफ कॉस्ट, इसको लगता है यही दुनिया है, यही जिंदगी है, बस अब मैं इसको खा जाऊँगा, पी जाऊँगा और मेरा सिलेक्शन हो जाएगा। बट जब ये पेपर देने जाता है और जब इसके सौ में से 65 मार्क्स आते हैं, फिर इसका दिल टूट जाता है। फिर ये कहता है नहीं यार दुनिया बेकार है, ये इंस्टीट्यूशन, ये वो जो भी है सब बकवास। बट गलती इसकी खुद की होती है, क्योंकि ये फर्स्टली क्या तलाश कर रहा होता है कि फ्री में मुझे सारा कंटेंट मिल जाए। फ्री में आईएएस का पूरा फुल मटेरियल गूगल पे पड़ा हुआ है, समझ रहे हो? फ्री में यूट्यूब पे आईएएस का पूरा पूरा मटेरियल, एक एक चीज, स्ट्रेटजीज, टॉपर्स के नोट्स गूगल पे पड़े हुए हैं। बच्चा पागल नहीं है जो लाखों खर्च करके इंस्टीट्यूशन में बैठता है। आपको पता है, एक जो एक एक्सपीरियंस पर्सन हो गया या एक एक्सपीरियंस इंस्टीट्यूशन हो गया, इन लोगों का काम क्या होता है, ये लोग क्या आपकी हेल्प करते हैं? बेसिकली ये लोग आप लोगों की मदद करते हैं आपका टाइम बचाने के लिए। मतलब कि आप लोगों के लिए कंसाइज मटेरियल जो है वो खुद बनाते हैं, सो that कि आप लोग इस कंसाइज मटेरियल को पढ़ो, देन उसके हैंड रिटन नोट्स बनाओ, ठीक है, हैंड रिटन नोट्स बनाओ, देन उसको आप रिवीजन करो, प्लस उसको टेस्ट के साथ प्रैक्टिस करो और फाइनली आपका सिलेक्शन हो जाए।
इंस्टीट्यूशन का ये काम होता है, मतलब हम लोग जो काम कर रहे हैं, ठीक है, तो मेरे जैसे जो इंस्टीट्यूशंस होंगे बड़े-बड़े, इनका मेन काम क्या, एक अच्छा जो इंस्टीट्यूट होता है ना, रिनाउंड इंस्टीट्यूट, उसका मेन मकसद होता है कि बच्चे के टाइम को सेव करना। मतलब बच्चा जो अपना टाइम यूट्यूब या अदर जगहों पे जिसको वो चीज़ों को ढूँढने में लगाता है, उसका वो टाइम बचाना, क्योंकि टाइम का ही मेन खेल है। टाइम मैनेज करना, अगर आपने अच्छे से मैनेज कर लिया, टाइम को अच्छे से यूटिलाइज कर दिया, तो आपकी सिलेक्शन पक्की है, ठीक है। और इंस्टीट्यूशन या मेरे जैसा बंदा जो हम लोग कर रहे हैं फीमेल सुपरवाइजर एग्जाम में, हम लोग क्या कर रहे हैं, हम लोग कंसाइज मटेरियल ही तो बना रहे हैं आपके लिए। हमारा मेन मकसद क्या है यार, मुझे पता है कि जो कंटेंट, जो, जो भाषा हम लोग बोल रहे हैं एज इट इज एग्जाम में नहीं आएगी, हमें भी पता है। कहने का मतलब ये कि सोसाइटी जिस तरह से ज-, जैसे नोट्स में लिखा हुआ था मैंने क्वेश्चन, जैसे मैंने आपको फिर एमसीक्यूज के क्वेश्चन पढ़ाए, आपको समझ आए ना कि किस तरह के एमसीक्यूज बनते हैं, मतलब कि कंसेप्ट वही रहता है, लेकिन जो लिख क्वेश्चन पूछने का तरीका जो होता है एग्जामिनर का, उसकी वर्डिंग चेंज होती है, समझ आई। तो इसीलिए हमारा मेन फोकस होता है कि अच्छे से कंसेप्ट क्लियर करें पहले, short basic moderate concise way में आपको मटेरियल प्रोवाइड करें, ताकि आपका टाइम वेस्ट ना हो चीजों को फाइंड आउट करने में। हम जो पढ़ाए वही डायरेक्ट आप उसके हैंड रिटन नोट्स बनाओ शॉर्ट शॉर्ट करके, ताकि हमारे साथ आप एमसीक्यूज के साथ उसके रिवीजन करो, प्लस टेस्ट सीरीज के साथ हमारी प्रैक्टिस करो हमारे कोर्स में, और फाइनली आप सिलेक्शन ले जाओ, है ना। तो ये है वो सीक्रेट जो हम लोग ऑलरेडी अपने फीमेल सुपरवाइजर कोर्स में करवा रहे हैं, ठीक है। ये है वो स्ट्रेटेजी, वो सीक्रेट ऑफ सिलेक्शन जो ऑलरेडी हम अपने फीमेल सुपरवाइजर कोर्स में करवा रहे हैं। और यकीन मानो ये जो कोर्स है ना, इसमें मैंने वो सारे के सारे अपना एक्सपीरियंस डाल दिया है जिस बेसिस पे आपका सिलेक्शन हो सकता है। बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट थे मुझे बोल रहे थे कि सर आप मतलब गारंटी जो दे रहे हो हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन की, किस बेसिस पे दे रहे हो? भाई इस बेसिस पे दे रहा हूं मैं। ये है वो फंडामेंटल, ये है वो स्ट्रेटेजी, ये है वो प्लान जिस बेसिस पे मैं आपको हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन की गारंटी दे रहा हूँ। अगर आप इसको फॉलो करोगे ना, बिलीव मी, आपकी सिलेक्शन डन, ठीक है। अब जिन बच्चों ने हमारा फीमेल सुपरवाइजर कोर्स ज्वाइन नहीं करा, उनको करना क्या है, उनको मैसेज करना मेरा व्हाट्सएप नंबर, व्हाट्सएप नंबर है 7006332724, ठीक है। ये 4 है, ठीक है, 2724। और आप लोगों की 100% सिलेक्शन की गारंटी मैं लूंगा, क्योंकि मुझे पता है सिलेक्शन का जो मेन राज है वो टाइम मैनेजमेंट में जुड़ा है। क्योंकि मैक्सिमम जो फ्रेशर का जो टाइम है ना, फ्रेशर का मेन टाइम जो है वो नोट मेकिंग में चला जाता है, ठीक है। सॉरी, नोट मेकिंग में नहीं, ये नोट तो बनाता ही नहीं है फ्रेशर, तो नोट्स बनाता ही नहीं, ये तो पीडीएफ लेता है, ये तो पीडीएफ प्रिंट आउट कराता है, ठीक है, सॉरी।
फ्रेशर का जो मेन टाइम है वो सिर्फ और सिर्फ पीडीएफ डाउनलोड करने में निकल जाता है, सिर्फ फ्री का मटेरियल चेपने में निकल जाता है। भाई फ्री का मटेरियल लिखने से, चेपने से, पीडीएफ निकालने से एग्जाम सिलेक्शन नहीं होती। सिलेक्शन लेने के लिए आपको अच्छा मटेरियल पढ़ना है, रेलेवेंट मटेरियल पढ़ना है और उस मटेरियल को बार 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 प्रैक्टिस करना है और उसके फिर टेस्ट लगाने हैं, सो that कि आप लोग उस चीज़ को आप पी जाओ, आपके दिमाग में रह जाए, फिर आपके सिलेक्शन हो जाए। तो जितने भी बच्चे जो फ्री की तलाश में है अभी भी, या यूट्यूब या गूगल पे अभी भी सर्च कर रहे हैं कुछ ऐसा कुछ मिल जाए, मत करो। अगर मिल भी गया ना तो आप लोगों का जो सपना है सिलेक्शन का वो पूरा नहीं होगा, ठीक है। बाकी अगर आपको बहुत ही ज़्यादा शौक है फ्री में चीज़ों को लेने का, तो मैं आपको खुद साइट्स बता दूंगा, वहां से अगर डाउनलोड कर लेना, पर जितनी मर्जी उम्र पढ़ते रहना कुछ नहीं होगा, ठीक है। बाकी आप लोगों को सिर्फ इतना बोलूँगा कि आ, ये जो ऑफर है, बेसिकली अभी हम ऑफर चला रहे हैं अपने फीमेल सुपरवाइजर कोर्स के। इस ऑफर में हम लोग तीन हज़ार का कोर्स सिर्फ ट्रिपल नाइन में दे रहे हैं और ये ऑफर लिमिटेड टाइम के लिए वैलिड है। तो जितने भी कैंडिडेट जो इंटरेस्टेड हैं वो इस पे मैसेज करें seven double zero six double three two seven two four पे, आपको सारी डिटेल जो है वो प्रोवाइड कर दी जाएगी। ओके, बाकी आपको कैसा लगा मेरा ये एक्सपीरियंस शेयर करना, आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, मुझे अच्छा लगेगा। बाकी thank you so much, take care, bye bye.